आदन ये देख जी, सदन में हसी मजाग, तिकाटी पणी, नौक जोग, ये तो होता रहता है, लिकिन ये नई भूलना चाहिए, प्याज राष्टर के रूप में गवरव पूर्ण अवसर हमारे सामने खड़े हैं, गवरव के ख्षान हम जी रहे हैं, राश्पती जी के पूरे भाष्ण में जो बाते हैं, वो एक सो चालीस करोर देश्वासियों के सलिब्रेशन का उसर है, देश ने सलिब्रेट किया है, मानिय देख जी, सो सालक में आई हुई ये भैंकर बिमारी, महामारी, दूसरी तरब युद्ध की स्थिति, बटा हुआ विश्व, इस स्थिति में भी, इस संकट के माहोल में भी, देश को जिस पकार से समहला गया है, देश जिस पकार से समला है, इस से पूरा देश आत्मविश्वास से भर रहा है, गवरों से भर रहा है। अधरिने अधिक जी, चुनोतियों के बिना जीवन नहीं होता है, चुनोतियों था हाती है, लेकिन चुनोतियों से ज्यादा सामर्थवार है, एक सो चालिस करोर देश वाच्चों का चज़वार। एक सो चालिस करोर देश वाच्चों का सामर्थ है, चुनोतियों से भी ज्यादा बजबूत है, बड़ा है और सामर्थ से भरा हुआ है। कि इतनी बड़ी भंकर महमारी है, बटा हुआ विश्वा, युद्ध के कारण हो रहे विनाश, अनेक ओ देशों में अस्तिर्ता का माहोल है, कई देशों में भीशन महंगाई है, बेरोजगारी, खाने-पीने का संकट, और हमारे अडोस-परोस में भी जिस प्रकार से हालत बने हुई है, ऐसी स्थिति में मानिय अद्धक जी, कौन हिंदुस्तानी इस बात पर गर्व नहीं करेगा, कि ऐसे समय में भी देश दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थे वबस्ता बना, आज पूरे विश्व में भारत को लेकर के, पॉजिटिविटी है, एक आशा है, भरोसा है, और मानिय अद्धक जी, ये भी खुशी की बात है, कि आज भारत को विश्व के समरुद्ध देश, ऐसे जी ट्वेंटी समू की अध्यक्ष्ता का अउसर भी बेदा, ये देश के लिए, ये देश के लिए गर्व की बात है, एक सो चालीस करोर देश वास्चियों के लिए गर्व की बात है, लेकिन मुझे लगता है, पहले मुझे नहीं लगता था, लेकिन अभी लग रहा है, शायद इससे भी कुछ लोगों को दूख हो रहा है, एक सो चलीस करोर देश्वास्यों में किसी को दुख नहीं हो सकता है वो आत्म निरिक्षन करें वो कौन लोग है जिसको इसका भी दुख हो रहा हूँ मान्य दग्जी मान्य दग्जी आज दुनिया की हर विश्वस्निय सहुस्ता सारे एक्सपोर्ट्स जो वैश्वीक प्रवाहों को बहुत गहराई से अध्यन करते हैं जो भविश्व का अच्छे से अनुमान भी लगा सकते हैं उन सब को आज भारत के प्रती बहुत आशा है विश्वास है और बहुत एक मात्रा में उमंग भी है और आखिर ये सब क्यों हो ऐसे ही तो नहीं है आज पूरी दुनिया भारत की तरफ इस प्रकार से बड़ी आशा की नजरों से क्यों देथ रही है इसके पीचे कारण है इसका उत्तर छिपा है भारत में आई स्थिर्का में भारत की बैश्वीक साख में भारत की बढ़ते सामर्थ में और भारत में बन रही नई संभावनाओं में माने अंधिक जी हमारी रोजमेरा की जिन्दिगी में जो बाते हो रही है उसी को मैं अगर शब्द बद्द करूँ और कुछ बाते हुदाहर से समझाने की कोशिश करूँ अब आप देखिए भारत में एक दो तीन दसक अस्थिरता के रहे हैं आज स्थिरता है पोलिटिकल स्टैबिलिटी है स्टेबल गवर्मेंट भी है और दिस इस जी गवर्मेंट है और उसका भरोसा स्वाभावी होता है एक निनायक सरकार एक पूर्ण बहुमत से चलने वाली सरकार वो राष्ट हीत में फैसले लेने का सामर्त रखी है और ये वो सरकार है रिफॉर्म आउट अप कंपल्चन नहीं रिफॉर्म आउट अप कन्विक्शन हो रहे हैं और हम इस मार्क पर हटने वाले नहीं हैं चलते रहेंगे देश को समय की मांग के नुसर जो चाहिए वो देते रहेंगे मानिया देख जी एक और उदहान के तरफ में जाना जाओगा इस कोरोना काल में मेडिन इंडिया वैक्शिन तयार हुई है भारत ने दुनिया का सबसे बड़ा वैक्शिनेशन अभियान चलाया और इतना ही नहीं अपने करोड़ों नागरीकों को मुप्त वैक्शिन के टीके लगाई है इतना ही नहीं एक 250 से ज्यादा देशों को इस संकट के समय हमने जहां जरुरत थी वहां दवाई पहुंचाई जहां जरुरत थी वहां पैक्शिन पहुंचाई और आज विश्व का कई देश हैं जो भारत के विशे में इस बात पर बड़े गवरव से विश्व के मंच पर धन्यवाद करते है हारप का गवरवान करते हैं